दोस्तों नमस्कार, आप हमारे सामने घड़ी देख रहे होंगे। इसमें दोस्तों एक सेकंड में ये कितना चल रही है ये आप देख पा रहे होंगे। अगर दोस्तों इस तरह से आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारे साथ बने रहिए, मैं आपको इसको ठीक करना दिखाऊं सिखाऊंगा कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। ये दोस्तों करीब करीब एक सेकंड में 45 डिग्री चल रही है, मूवमेंट कर रही है, आप देख पा रहे होंगे। मैंने सामने साथ में मोबाइल पे स्टॉप वॉच लगा के रखी है, तो आप देख पा रहे होंगे एक सेकंड में ये कितना आगे चल रही है। चलिए दोस्तों, अब हम इसके सेल के दोस्तों आपको वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं कि हमारे सेल के वोल्टेज ठीक हैं या फिर नहीं।
घड़ी में दोस्तों दो ही प्रॉब्लम आती है, एक बैटरी पावर की और दूसरी कार्बन लगने की। तो दोस्तों इस, इसके लिए आपको इसके टर्मिनल्स को क्लीन करना होगा। अब दोस्तों मैं इसके सेल के वोल्टेज आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे सेल के वोल्टेज 1.42 वोल्ट आ रहे हैं। दोस्तों हमारा सेल पूरी तरह से ठीक है।
दोस्तों घड़ी को ओपन करने के लिए आपको सारे स्क्रू खोलने होंगे और आप सारी सुइयों को बाहर निकाल लेंगे एक एक करके, फिर सेंटर का नट खोलेंगे और जिससे आपकी मशीन बाहर निकल आएगी। अब दोस्तों इसके साइड में ये देखिए आप दो लाक लगी होती हैं, इन्हें आप प्रेस करके ओपन कर लेंगे और सारे पार्ट्स को आप आसानी से निकालेंगे। ध्यान रखना है दोस्तों, जिस तरह से आपको निकालना है ठीक उसी तरह से आपको लगाना भी होगा। अब फ्रेंड्स आप जो देख पा रहे हैं ये इसकी पीसीबी है। इसको दोस्तों बाहर निकालेंगे तो इस पर आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये दो टर्मिनल हैं इसके, जहाँ से इसकी सप्लाई जाती है डीसी की हमारे सेल की। इनको दोस्तों आपको क्लीन करके कार्बन साफ़ कर लेना है और इसके अलावा आपको घड़ी में कुछ भी नहीं करना है और कुछ भी रिपेयर भी नहीं हो पाता है। बस यही आपको करना है, यहीं से आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब दोस्तों इसको फटाफट जैसे हमने ओपन किया था उसको बंद कर लेना है और बंद करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इसको थोड़ी देर के लिए आपको धूप में रख लेना होगा, जिससे कि इसके अंदर की नमी और मॉइस्चर ठीक हो जाए और घड़ी आपकी सही हो जाए। दोस्तों आपको इसकी अच्छी तरह से फिटिंग करनी है और फिटिंग करने के बाद आपको इसको 10 मिनट के लिए धूप में रख देना है, तो जिससे कि दोस्तों इसके अंदर जो भी नमी और मॉइस्चर हो वो आसानी से निकल जाए और आपकी घड़ी ठीक से काम करने लगे। दोस्तों 10 मिनट हो चुके हैं, अब मैं आपको घड़ी उठा करके निकाल के चेक कराता हूँ कि हमारी प्रॉब्लम दूर हुई है या नहीं। ये देखिए दोस्तों, जो हमारी घड़ी अभी तक फुदक फुदक के चल रही थी वो अब बिल्कुल ठीक हो चुकी है। इस तरह दोस्तों अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसे आपको कुछ नहीं करना है, साधारणतः आपको धूप में रख देना है और ये इस तरह की प्रॉब्लम जो है फुदकने की या एक सेकंड में 45 डिग्री चलने की आपकी ठीक हो जाएगी। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।